नमस्कार मेरे प्यारे मित्रों, कैसे हैं आप सभी? एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। तो सुबह सबसे पहले उठे, नहाए और आगे थे सीधा किचन में, क्योंकि आज बनने जा रहा है स्पेशल मेरे घर पे खाना। स्पेशल खाना क्यों बनने जा रहा है वो भी मैं आपको बताऊंगी। उससे पहले देखिए मैं आपको पनीर दिखा रही हूँ। वैसे आपने पनीर देख ही रखा है, ये बात नहीं है। इसमें देखिए बर्फ जम गई थी और कुछ कागज भी लिपटा हुआ था इसमें, भूल गए थे, रात को निकाल के रख दिया था फ्रिज में। तो आज बहुत ही स्पेशल और बहुत ही सात्विक भोजन बनने जा रहा है। मटर पनीर की सब्जी बनाऊंगी, आलू की सब्जी बनाऊंगी, पूरी के लिए आटा भी भिगो दिया, आलू बॉयल भी कर दिए हैं। प्याज लहसुन के बिना ये खाना बनेगा तो आप समझ ही गए होंगे, या तो ये पूजा पाठ का खाना है या फिर किसी ये जैसे कि पितरों के निमित्त ही खाना बनने जा रहा है। तो आपको बता देती हूँ कि ये आज जो है मेरे ससुर जी की ख्याई है। अब आप सोच रहे होंगे कि ख्याई क्या होता है। ख्याई होता है जो जिसपे पर्टिकुलर किसी की डेथ हो जाती है, उस डेथ पे जो तिथि होती है उसको दिल्ली साइड, मेरे ससुराल साइड कहते हैं ख्याई। तो हिमाचल में ऐसा नहीं होता, हिमाचल में उसको तिथि ही कहते हैं। तो आज मेरे ससुर जी की ख्याई है। आज से पिछले तीस बत्तीस साल पहले उनका देहांत हो गया था, तो उनके निमित्त हर साल जो है उनकी ख्याई पे, उनकी तिथि पे हम लोग खाना बना के खिलाते हैं। तो बहुत ही सात्विक भोजन बनता है। तो पितरों के खाने पे, पूजा पाठ का जो खाना रहता है उसमें साफ सफाई का विशेष ध्यान रखा जाता है, ये आपको मालूम है। तो ये प्रीवियस शाम की जो वीडियो है, तो शाम को जैसे ही खाना वाना हमने खाया, सबसे पहले देखिए मैंने पूरा किचन को जो है अपने क्लीन कर दिया था। किचन को क्लीन करना, बर्तन जो भी यूज़ होने वाले हैं लाइक गैस स्लैब वगैरह मैंने पूरा साफ कर दिया था, क्योंकि हर्षित जो एग वैग भी खाता है तो साफ सफाई का इसमें विशेष ध्यान रखा जाता है, फिर चाहे वो पूजा हो चाहे वो पितरों का खाना हो। तो सबसे पहले आपको मकर संक्रांति, lohri और माघे साजे की ढेर सारी शुभकामनाएं। देखिए वैसे तो lohri पंजाबी त्योहार है, लेकिन पंजाब भी हमारे भारत देश का एक प्रमुख हिस्सा है, तो पूरे ऑल ओवर इंडिया में lohri का त्योहार बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। तो हमने भी खूब मजे किए, खूब इंजॉय किया। पूरे अड़ोस पड़ोस के बच्चे, लेडीज सब हम इकट्ठा हो गए, हमने डांस किया, मूंगफलियाँ, गज्जक रेवड़ी वगैरह हमने खाई, बच्चों ने खूब डांस किया। तो हमारे मोहल्ला जो है बहुत ही कोऑर्डिनेशन के साथ हम लोग चलते हैं, हर एक फेस्टिवल को मिलजुल कर सेलिब्रेट करते हैं और मिलजुल कर करना भी चाहिए। तो lohri का त्यौहार पंजाब में मनाया जाता है, लेकिन हम लोग सेलिब्रेट करते हैं। मकर संक्रांति पे विशेष रूप से स्नान का महत्व है। कहते हैं कि आया lohri का त्यौहार गया कोड़ी सियार, ऐसे मेरे पिताजी कहते थे। कोड़ी सियार का मतलब है कि सर्दी का महीना जाता है और गर्मी का महीना, गर्मी का यानी सीजन आने वाला होता है, ऐसे ये साइन रहते हैं। और सूर्य जो है मकर राशि में प्रवेश करते हैं, ये बात भी कही जाती है। एक और बात भी है कि पौष का महीना जो है आ, काला महीना कहा जाता है, तो काला महीना जाने से जो माघ का महीना आता है, तो माघ का महीना जो है धर्मी का महीना माना जाता है। तो इस खुशी में जो है माघ महीने में मकर संक्रांति में स्नान ध्यान का विशेष महत्व है। भाई सुबह उठना और नहाना तो बहुत ही दुखदाई काम है, लेकिन हम लोग तो नॉर्मल रूटीन में ही नहाते हैं। गांव में मेरे पिताजी लोग जो है जल्दी उठकर बावड़ी के पास चश्मे के पानी से नहाते थे, फिर हवन इत्यादि करते थे, फिर सबको दान पुण्य करते थे। तो हम लोग जितना भी हमसे हो सका वो हमने किया, लेकिन lohri हमने बड़े धूमधाम से मनाई, आप देख ही सकते हैं वीडियो में, खूब इंजॉय किया बच्चों ने भी, हमने। तो उसके बाद रात तक हम यही काम करते रहे, इंजॉय करते रहे, बच्चे अंदर आ ही नहीं रहे थे। तो ये सब करने के बाद देखिए अब ये ये मैंने प्रीवियस नाइट की आपको क्लिप दिखाई है। तो अब बना देते हैं खाना। तो काफ़ी देर इंतज़ार कर रही थी मैं, अनिल जी का, वो गए थे नहाने। नहाने जैसे बाहर आए तो आपको मैं बता दूं, मैंने परसों रात का खाना खाया है, यानी सैटरडे को फुल डे मेरा व्रत था तो मैंने मीठा ही खाया है। और फ्राइडे की शाम को मैंने खाया था नमक वाला खाना, तो भूख भी लग रही थी। लेकिन सबसे पहले हमें पूजा के लिए खाना बनाना है, खियाई का खाना। एक भैया को बुलाया, उनको खाना वाना खिलाने के बाद उसके बाद जाके हम खाना खाएंगे, तो तब तक हमें पेशेंस रखना होगा। तो सेवइयों की खीर बनाने वाली हूँ, अनिल जी आलू की सब्जी बनाने वाले हैं, आलू मटर बनाने वाले, पूरी बनाएंगे। बहुत ही सिंपल सादा खाना बनाने वाले हैं। तो देखिए खुशी की बात यह है कि आज ग्यारह सवा ग्यारह के आसपास ही हमारे बेड पर धूप आ गई थी, तो ये साइन है जी गर्मी आने लगी है। तो अनिल जी उधर हेल्प कर रहे हैं मेरी किचन में, हर्षित गया है खेलने। तो सूर्यदेव देखिए आपको दर्शन करा देते हैं। पहले तो पहाड़ी के उस तरफ होते थे, अब थोड़ा सा जल्दी आने लगे हैं। तो ये देखिए फाइनली काफ़ी देर इंतजार करने के बाद भैया भी आ गए हैं और हर्षित भी आ गया था खेल के। बहुत देर हमने इंतज़ार किया, भैया थोड़ा सा बिजी रहते हैं, इनकी शॉप है। तो जैसे भैया आए इनको भी भूख लगी थी, फटाफट से मैंने पूरियां बेल दी। तो आज काफ़ी समय के बाद मेरे घर पे पूरियां बन रही थी। एक तो त्यौहार का दिन भी है, दूसरा खियाई का खाना, दोनों ही बातें हो गई। लेकिन चलिए जो भी है, पूरी परांठे मेरे घर में सबसे ज़्यादा बनते हैं। इस बार बहुत देर, मतलब काफ़ी समय के बाद मैंने बनाई हैं। तो बहुत ही सिंपल खाना बनाया है, बिना प्याज और लहसुन का खाना हमेशा मैं बनाती हूँ श्राद्धों में भी। और खियाई खियाई का खाना मैं आपको बता दूं, मैंने शायद जब से मेरी शादी मैंने पहली बार बनाया है, क्योंकि इस दौरान जो है मेरे बच्चे को छुट्टियां होती हैं और हम लोग होते हैं मेरे मायके में। मकर संक्रांति का त्यौहार भी हम मायके में ही सेलिब्रेट करते हैं और खियाई भी इन्हीं दिनों में आती है। तो हम ऐसे ही दान पुण्य सूखा जो है निकाल के दे देते हैं पंडित जी को। तो इस बार मुझे ये सौभाग्य प्राप्त हुआ कि अपने हाथों से मैंने अपने ससुर जी की खियाई के निमित्त जो है भैया को खाना खिलाया और हमने भी ये प्रसाद ग्रहण किया। तो ऐसा ही था मेरा आज का दिन। उसके बाद देखिए हर्षित को बहुत तेज़ भूख लगी थी, हर्षित को मैंने खाना खिलाया। पूरियों को देखे ना मेरा मन ललचा रहा था कि मैं भी फटाफट से खाना खाऊं। तो सबसे पहले भैया को खिलाया, एक प्लेट लगा के मैंने अपनी फ्रेंड को दी और उसके बाद हर्षित को खिलाया। हर्षित को तो खाना इतना लाजवाब लगा और उसके बाद आखिर में मैंने खाया हमेशा की तरह। तो ऐसा ही था हमारा कुछ आज का दिन। मकर संक्रांति आपकी कैसी रही, lohri आपकी कैसी रही, बताइएगा ज़रूर। मकर संक्रांति होती है नहाने धोने का दिन, तो आजकल ऐसी सर्दी में भाई सुबह उठ के कौन नहाए, तो हम तो ऐसे ही जो रूटीन रहता है वैसे ही कर लेते हैं। और जो कुछ भी होता है मूंगफली रेवड़ियाँ, बस सादा सा खाना अपने साथ में। कहते, मेरा तो ये मानना है कि त्यौहार जो है फैमिली को साथ में सेलिब्रेट करने चाहिए। कहीं आना जाना ऐसी सर्दी में तो मुझसे पॉसिबल होता नहीं, मैं तो घर पर रह के ही पसंद करती हूँ कि सेलिब्रेशन किया जाए। तो देखिए खाना वाना बन चुका है, भैया को खिला के उनको दान पुण्य करके हमने विदा कर दिया है। फिर हर्षित की टर्न थी और सबसे आखिर में मेरी टर्न। खाना बहुत ही अच्छा बना था। तो आज के व्लॉग में बस इतना ही, आपको मिलूंगी मैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.